Hello students and all the viewers, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो मेरा लेक्चर है ये Shah Abdul Latif University Khairpur Mirs का मेरा current affairs का वीडियो लेक्चर है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज हम current affairs को डिस्कस करेंगे और उससे पहले मैंने काफ़ी सारा कंटेंट अपलोड कर दिया है फॉर द Entry test, जिसमें मैंने current affairs का एक और वीडियो लेक्चर अपलोड किया था। और ये जो current affairs के Questions हैं ये सारे नवंबर एंड दिसंबर के और सितंबर के Questions हैं 2023 के। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस नहीं देखे general science, general knowledge, Islamic study के ऊपर, तो पहले जाके वीडियोस देख लें। ठीक है स्टूडेंट्स, और इंग्लिश के सेक्शन पे ऊपर भी मैंने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, तो अगर आप बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो वीडियो लेक्चर के बाद इंशाअल्लाह मैं पोएम्स के ऊपर वीडियो लेक्चर अपलोड करूँगा, तो बेफिक्र हो जाएँ, इंशाअल्लाह आपकी कंप्लीट Preparation हो जाएगी इस चैनल पे। ठीक है स्टूडेंट्स, और इस चैनल पे मैंने काफ़ी सारे वीडियो जो University of Sindh के अपलोड किए थे, तो वो भी आप वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे Questions जो हैं General Science General knowledge में काफ़ी सारे Questions मैच होते हैं Entry test में। तो स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर को। इस सेक्शन में आपका पहला क्वेश्चन है, who is the current spin bowling coach of men cricket team. तो पाकिस्तान की मेंस क्रिकेट टीम का स्पिन बॉलिंग कोच कौन है? तो है आपका सईद अजमल, जिसने स्टार्ट किया था ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर 2023 को। ठीक है स्टूडेंट्स, सेकंड क्वेश्चन है पास वो है, who is the current fast bowling coach of Pakistan cricket team. तो पाकिस्तान मेंस क्रिकेट टीम का बॉलिंग कोच कौन है, फास्ट बॉलिंग कोच, तो वो है आपका उमर गुल। ठीक है, जिसने स्टार्ट किया था ट्वेल्थ नवंबर को 2023। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने एनी how याद कर दीजिएगा for the entry test. Third question है, which team won the ODI World Cup 2023। कौन सी टीम ने जीता? तो करेक्ट आंसर है ऑस्ट्रेलिया ने जीता, और ये ऑस्ट्रेलिया का सिक्स्थ वर्ल्ड कप था। और रनर अप टीम जो थी वो थी इंडिया। और ये वर्ल्ड कप किस टीम ने होस्ट किया था, वो है आपका correct answer India. Total matches कितनी हुई, वो थी 48। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इन्हें एनी how याद कर दीजिएगा फॉर द Entry test, क्योंकि ये काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं। फोर्थ क्वेश्चन आपके पास वो है, the current chief justice of Pakistan Qazi Faez Isa became dash chief justice of Pakistan. तो करंट जो चीफ जस्टिस हैं वो है काजी फैज़ ईसा, जो पाकिस्तान के कितने नंबर पे चीफ जस्टिस थे, तो वह आपका twenty ninth chief justice of Pakistan थे, जिसने चार्ज संभाला सेवनटीन सितंबर 2023 को, और जिसने रिप्लेस किया उमर अता बंदियाल। यानी पहले जो आपके पास चीफ जस्टिस थे वो थे उमर अता बंदियाल। ठीक है स्टूडेंट्स, एंड फिफ्थ जो क्वेश्चन आपके पास वो है, who is the current general director of ISI. तो करंट डीजी ऑफ आईएसआई कौन है पाकिस्तान का? तो आपका करेक्ट आंसर है लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप इन्हें एनी how याद कर दीजिएगा, नोट कर दीजिएगा। सिक्स क्वेश्चन है, who is the current chairman of NADRA. NADRA का करंट चेयरमैन कौन है? तो आपका करेक्ट आंसर है लेफ्टिनेंट जनरल नोमान ज़करिया।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो correct answer Noman Zakaria. Seventh question है वो आपके पास who is the current caretaker prime minister of Pakistan? तो पाकिस्तान का correct caretaker prime minister कौन है? वो है आपके पास अनवारुल हक काकड़, जो पाकिस्तान के एट्थ केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बने। ठीक है स्टूडेंट्स, और जिसने स्टार्ट किया था फोर्टीन अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को ये चार्ज संभाला था। ठीक है स्टूडेंट्स, एट्थ क्वेश्चन आपके पास वो है who is the current caretaker chief minister of Sindh? तो सिंध के current chief minister caretaker chief minister कौन है? तो वो आपका करेक्ट आंसर है जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये करंट चीफ मिनिस्टर हैं सिंध के। ठीक है, उससे पहले जो थे वो थे शाह मुराद अली शाह। ठीक है स्टूडेंट्स, एंड नाइन्थ क्वेश्चन आपके पास वो है who is the current caretaker chief minister of Punjab? तो पंजाब के current chair caretaker chief minister कौन है? तो आपका करेक्ट आंसर है मोहसिन नकवी। ठीक है सर, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि current chief minister caretaker chief minister Punjab का कौन है? तो वो है आपके पास मोहसिन नकवी। टेंथ क्वेश्चन है who is the current caretaker chief minister of K P K? तो खैबर पख्तूनख्वा का correct current caretaker chief minister कौन है? तो करेक्ट आंसर है मोहम्मद आज़म खान। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इलेवेंथ क्वेश्चन है पास वो है who is the current caretaker chief minister of Balochistan? तो बलूचिस्तान का करंट केयर टेकर चीफ मिनिस्टर, तो करेक्ट आंसर है Ali Mardan Domki is the current caretaker chief minister of Balochistan. ठीक है स्टूडेंट्स, एंड ट्वेल्थ क्वेश्चन है पास वो है who is the current foreign minister of Pakistan? तो पाकिस्तान का करंट फॉरेन मिनिस्टर कौन है? तो करेक्ट आंसर है Jalil Abbas Jilani is the current foreign minister of Pakistan. ठीक है स्टूडेंट्स, थर्टीन क्वेश्चन है who is the current education minister of Pakistan? Pakistan का करंट एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? तो करेक्ट आंसर है Madad Ali Sindhi is the current education minister of Pakistan. ठीक है स्टूडेंट्स, सॉरी ये आप फिर भी कंफर्म कर दीजिएगा, ये पाकिस्तान में भी ना हो सिंध हो। ठीक है स्टूडेंट्स, फोर्टीन क्वेश्चन है current chairman of senate, senate का करंट चेयरमैन, तो करेक्ट आंसर है Sadiq Sanjrani is the current chairman of senate. Fifteen question है द करंट हिजरी ईयर, तो हिजरी ईयर करंट कौन सा है? फोर्टीन फोर्टी फाइव हिजरा है, तो करेक्ट आंसर है फोर्टीन फोर्टी फाइव हिजरी। ठीक है स्टूडेंट्स, एंड सिक्सटीन जो क्वेश्चन है पास वो है Pakistan became the dash largest IMF borrower of the world. तो पाकिस्तान ने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जो आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो लोन किया है वो है तकरीबन थ्री बिलियन डॉलर्स। ठीक है स्टूडेंट्स, और पाकिस्तान फोर्थ नंबर पर आईएमएफ का बारोवर हो गया है इन द वर्ल्ड, जिसने कितना बारो किया? थ्री बिलियन डॉलर्स। ठीक है स्टूडेंट्स, और आईएमएफ का जो हेडक्वार्टर है, आईएमएफ का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। ठीक है स्टूडेंट्स, और आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसका आप फुल फॉर्म भी याद कर दीजिएगा क्योंकि ये भी टेस्ट में आ सकता है।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट Questions थे जिसे हमने डिस्कस कर लिया। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें। ठीक है स्टूडेंट्स, और अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस नहीं देखे तो वीडियोस आप एनी हाउ देख लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर्स हैं। और इससे इसके बाद इंशाल्लाह मेरा वीडियो लेक्चर पोएम्स के ऊपर होगा। Don't worry, keep continue your study. ठीक है स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।